चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव। यह है मेरे पास रॉयल एनफील्ड इलेक्ट्रा 350 सी, चाहे आपके पास इलेक्ट्रा है चाहे आपके पास क्लासिक है, ऐसे मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उनके बारे में बात करने वाली है, आपको इलेक्ट्रा हो या फिर चाहे आपके पास क्लासिक है, दोनों में से कोई भी बाइक में आपको प्रॉब्लम आ सकता है। तो यहाँ पे बहुत बाइक में रियर में डिस्क लगा रहता है, बहुत बाइक में रियर में ड्रम लगा रहता है, लेकिन ये ड्रम वाले बाइक है। और यहाँ पे बाइक से हमने व्हील को ओपन कर लिया क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता। उसके बाद यहाँ पे बात कर ली, देखिए इस बाइक में जो प्रॉब्लम है, ब्रेक फंस रहा है, यानी कि ब्रेक पैडल जैसे दबा रहे हैं ब्रेक जो है जो नीचे ही रह जाता है। कभी कभी ब्रेक पैडल ऊपर आ जाता है, कभी कभी नीचे चला जाता है। ब्रेक जैसे दबा तो काफ़ी नीचे जाकर के ब्रेक लगता है। उस टाइम हम लोग सोचते हैं कि बाइक में ब्रेक शू खराब हो गया होगा या फिर ब्रेक में कोई प्रॉब्लम आ गया होगा। रॉयल एनफील्ड क्लासिक हो या चाहे इलेक्ट्रा हो, जिस बाइक में रियर में ड्रम लगा है उस टाइम जब भी हम बाइक में चेन सेट चेंज करते हैं उसके साथ साथ हमारा बाइक का जो है पीछे वाला ड्रम भी चेंज हो जाता है, क्योंकि चेन सेट के साथ ही मेरा बाइक का जो ड्रम है वो चेन सेट में ही असेंबल है। चेन स्पॉकेट करेंगे जो देख रहे हैं पीछे वाले, इसमें ड्रम और चेन सेट दोनों अटैच एक साथ ही है। जब भी हम बाइक में नया चेन सेट डालते हैं उस टाइम मेरा ब्रेक का जो ड्रम है वो बिल्कुल नया हो जाता है। और यहाँ पे देखिए ब्रेक टाइट होते होते काफ़ी अंदर भी चला गया है। तो अब इस बाइक का ब्रेक शू मुझे लग रहा है कि ख़राब हो गया। अब तो उसको ओपन करने के बाद ही पता चलेगा कि बाइक का ब्रेक शू खराब हो गया है या फिर ये स्प्रिंग टूट गया है या स्प्रिंग में कोई प्रॉब्लम है या फिर ड्रम घिस गया है, पता चले, क्योंकि चेन सेट और ब्रेक ड्रम दोनों इसके साथ ही असेंबल किया गया है। इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए व्हील व्हील को हमने प्रॉपर खोल करके सेट कर लिया। अब इसमें यहाँ से उन्नीस एम एम रिंग स्पिनर लेकर के इस बोल्ट को ओपन करना पड़ेगा। तीस बत्तीस का रिंग स्पिनर या डाल रिंच लेकर के इस बोल्ट को ओपन कीजिए। उसके बाद चौदह एम एम का डाल रिंच लेकर के इस बोल्ट को ओपन कीजिए। उसके बाद ही आपका ये ब्रेक ड्रम जो है असेंबल खुल करके बाहर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बात कर लें, देखिए नट भी टाइट होते होते काफी अंदर चला गया, तो इससे भी हम पता लगा सकते हैं कि ब्रेक शू मेरा घिस गया है। दबाने से घिस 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 का साउंड आते रहता है। उस टाइम भी आप समझ जाइए कि मेरे बाइक का ब्रेक शू खराब हो गया। तुरंत आप किसी नज़दीकी मैकेनिक से संपर्क कर सकते हैं, नहीं तो आपके बाइक में इससे ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। एक जो ब्रेक से दबाने के कोको का जो साउंड आते रहता है उस टाइम आप एक बार व्हील को ओपन करवा करके ब्रेक शू को असेंबल को प्रॉपर अच्छा से रैपर की मदद से क्लीन कर लीजिए, फिर उसके बाद प्रॉपर फिट कर दीजिए। उससे आपके ब्रेक दबाने पर जो साउंड आते रहते हैं कोको का, वो साउंड प्रॉपर रिमूव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर चलिए फटाफट से हम इसको ओपन कर लेते हैं, उसके बाद चेकअप करते हैं इसमें कौन सा पार्ट खराब है। पहले अगर हमारे इस YouTube channel bike point Khajauli को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए यहाँ पे सभी बोल्ट को हमने प्रॉपर ओपन कर लिया। अब इसको आस्ते आस्ते क्या करते हैं, ब्रेक ड्रम असेंबल को हम यहाँ पे खोल करके सेट कर लेते हैं। देखिए ये ड्रम असेंबल जो है खुल करके साइड हो गया। और उसके बाद देखिए ये हो गया बाइक का ब्रेक शू और ये हो गया बाइक का ड्रम। आपको बतलाए थे कि ब्रेक ड्रम जो है वो चेन सेट चेंज करते हैं उस टाइम नया हो जाता है। और यहाँ पर देखिए चेन सेट भी प्रॉपर बाइक का नया है, तो जब बाइक में चेन सेट चेंज किया तो उस टाइम ब्रेक ड्रम भी नया हो गया।
नया लग गया होगा, क्योंकि चेन सेट के साथ साथ ही बुलेट बाइक में यहाँ पे ब्रेक ड्रम मिल रहा है। क्लासिक हो या फिर चाहे आपके पास इलेक्ट्रा है। अभी जो इस क्लासिक बाइक हमने पीछे वाले असेंबल को ओपन किया तो इस बाइक का जो है ब्रेक शू घिस गया, क्योंकि यहाँ पर देखिए मटेरियल है बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसका सोल बचा है। इसके ऊपर से इस तरह का सोल लगा है, प्रॉपर इसके घिस चुका है, काफी इसके ऊपर थोड़ा भी मटेरियल नहीं है। तभी हम क्या करेंगे, इस बाइक में न्यू ब्रेक शू असेंबल करेंगे। चलिए इस ब्रेक शू को खोल करके सेट कर लेते हैं। उसके बाद इन सभी पार्ट को प्रॉपर अच्छा से हम क्लीन कर लेते हैं। उसके बाद इसमें हम नया ब्रेक शू असेंबल करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा रॉयल एनफील्ड जेन्युइन पार्ट, ये रॉयल एनफील्ड बाइक का जेन्युइन पार्ट है, बुलेट का जेन्युइन ब्रेक शू है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है brake shoe kit with spring, यानी कि इस बाइक में जो है ब्रेक शू के साथ साथ यहाँ पे आपको स्प्रिंग भी मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है brake shoe kit with spring, यानी कि ब्रेक शू है, इसके अंदर ब्रेक शू स्प्रिंग है। इसका प्राइस का बात कर ले तो देखिए तीन सौ बीस रुपया प्राइस है, वो भी छठा महीना 2022 का ही प्राइस है। उसके बाद यहाँ पे बात कीजिए इसका पार्ट नंबर हो गया, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन प्राइस पे ना डिस्कस करेंगे, नहीं आपको पैकिंग डेट पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि समय समय के अनुसार प्राइस बढ़ते रहता है, पैकिंग के अनुसार प्राइस बढ़ते रहता है। दो ब्रेक शू है और यहाँ पे उसके बाद बात करें देखिए दो ठो यही वो स्प्रिंग है, इसलिए लिखा होता है ब्रेक शू विथ स्प्रिंग। और ब्रेक शू का यहाँ पे देखिए मेटल अभी कितना ज़्यादा है, और जो हमारा पुराना ब्रेक शू है इसके अंदर देखिए मेटल जो है बिल्कुल घिस चुका है, यानी कि इसका जो मेटल है ये ले, लेदर है, ये बिल्कुल घिस करके प्लेन हो गया है। और यहाँ पे देखिए अभी ये ब्रेक शू प्रॉपर सही है। और एक चीज़ और आपको पता, जब भी आप बाइक में चेन सेट चेंज करते हैं, अगर ब्रेक शू खराब है उस टाइम ब्रेक शू नया डाल दीजिए। अगर जिस टाइम चेन सेट आप चेंज करते हैं उस टाइम ब्रेक शू नया डालिएगा, ब्रेक शू काफ़ी समय तक चलेगा, क्योंकि पुराना ब्रेक शू घिसा हुआ रहता है और ड्रम भी थोड़ा बहुत कटता है। ये बात नहीं कि ड्रम, ये ड्रम है तो नहीं कटता, इसमें स्लिप ठोकवाने का चक्कर नहीं है, सिर्फ यही फायदा है। उसके बाद इसमें कोई भी दूसरा बेनिफिट नहीं है। उसके बाद यहाँ पे बात करें देखिए ब्रेक शू प्लेट जो है इसको हमने प्रॉपर अच्छा से पेट्रोल से वॉश कर लिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ इस वाले पॉइंट में थोड़ा थोड़ा करके ग्रीस डाल के ब्रेक शू को हम प्रॉपर सेटिंग कर लेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे बात कर लें ब्रेक शू को आप इधर से फिट कीजिए चाहे इधर से फिट कीजिए, कोई भी डिफरेंट नहीं है। तो चलिए यहाँ पे हम फटाफट से यहाँ पे सेटिंग कर लेते हैं बिल्कुल आसानी से। तो फ्रेंड्स देखिए ब्रेक शू हमने प्रॉपर सेटिंग कर लिया। अगर इस कैम्प पे ज़्यादा ग्रीस देंगे तो क्या होगा, ब्रेक शू पे ब्रेक ड्रम पे आ जाएगा, फिर वो ब्रेक प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। अब यहाँ पे थोड़ा रैपर का यूज कर लेंगे। उसके बाद ब्रेक ड्रम को भी हमने प्रॉपर अच्छा से क्लीन कर रखे हैं। हाफ एक्सल सेटिंग करने के बाद उसके बाद यहाँ पे एक इस तरह का बूस मिल रहा है, इस बूस को यहाँ पे हमने डाल दिया। अब उसके बाद क्या करना है, इस ब्रेक शू वाले प्लेट को यहाँ पे प्रॉपर अच्छा सेटिंग कर देना है। उसके बाद यहाँ पे बाइक में चलिए इसको फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ब्रेक का जो भी काम था मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है, जो भी काम था मेरा कंप्लीट हो चुका है। और ब्रेक एडजस्टिंग देखिए अभी यहाँ पे है, और अभी ब्रेक भी मेरा प्रॉपर एडजस्ट है। देखिए यहाँ पे ब्रेक थोड़ा ही टच कर रहे हैं, यहाँ पे पहले तो ब्रेक प्रॉपर लग रहा है, यानी कि ब्रेक जो है मेरा प्रॉपर वर्क कर रहा है। यहाँ पे देखिए व्हील भी प्रॉपर यहाँ पर रन कर रहे हैं।
व्हील प्रॉपर रन किए, जैसे ब्रेक दबाई, यानी ब्रेक का काम जो है मेरा फाइनली कंप्लीट, ब्रेक मेरा प्रॉपर वर्क कर रहा है। अगर आप लोग की बाइक में ब्रेक टाइट होते होते अगर यहाँ तक चला गया तो उस टाइम समझ लीजिए बाइक में ब्रेक शू खत्म हो गया है, यानी आधे से ज़्यादा अंदर चला है तो उस टाइम समझ लीजिए बाइक में ब्रेक शू खत्म हो गया, ब्रेक शू चेंज करना पड़ेगा। बहुत बार हमने ये भी देखा है कि ब्रेक टाइट होते होते यहाँ तक चल जा, यहाँ तक चला जाता है तो उस टाइम बहुत मैकेनिक क्या करते हैं, इस नट को खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। और ये जो यहाँ पे केम है, इस केम को खोल करके इस नट को ओपन कर केम को खोल कर केम को थोड़ा पीछे कर देते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। केम को कभी भी पीछे नहीं करना चाहिए। केम पे यहाँ पे देखिए एक पंचिंग है, इसका सेंटर प्रॉपर सही रहना। अगर इसको सेंटर आउट करके ब्रेक केम को पीछे करके फिर से टाइट करेंगे, ब्रेक तो लगने लगा, लेकिन उसके बाद क्या ब्रेक तो घिसने के बाद क्या होता है, ब्रेक हमारा जैसे दबाएंगे उस टाइम ब्रेक फंसने का चांसेस बढ़ जाता है, क्योंकि ब्रेक ड्रम के अंदर जो हब है, हब में ज़्यादा गैप हो जाएगा। जैसे ब्रेक शू कटेगा तो उसमें ज़्यादा गैप हो जाएगा, और जैसे ब्रेक दबाएंगे तो उस टाइम दबा ही रह जाएगा। इससे आपको एक्सीडेंट का चांसेस बढ़ जाता है। जिस टाइम आपके बाइक में ब्रेक शू खत्म हो जाता है उस टाइम केम को पीछे नहीं करके ब्रेक शू नया डाल दीजिए। केम पीछे करके ब्रेक एडजस्ट करना बिल्कुल गलत बात है, इससे आपको एक्सीडेंट भी हो सकता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखने की जरूरी है।